आप सब को जय मसी की माइबल स्टोरी जिन्दी यूट्यूब चैनल पर आप सब का स्वागत है आज मैं आपको अबराहम की बुलाहट के बारे में बताने वाली हूँ जिसका वर्ण आपको उत्पत्ती की पुस्तक के 11 अध्या के 27 वचन से 12 अध्या के 10 वचन तक देखने को मिल जाएगा इससे पहले प्रियो कि हम वीडियो को शुरू करें आप हमारे बाइबल स्टोरी जिन्दी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल अक्विन को दबाना ना भूलिएगा तो आएप्रियो हम इस वीडियो को शुरू करते हैं यह उस समय की बात है जब अबराहम अपने पिता तेरहे के साथ कस्दियों के ऊर नगर से कनान देश जाने को निकले परन्तु वे हरान नामक देश में पहुंच कर वहीं रहने लगे जब तेरह 205 वर्ष का हुवा तब वह हरान में मर गया और उसको वहीं मिट्टी दी गई तब परमेश्वर ने अबराहम से कहा कि अपने देश और अपने कुटम्बियों और अपने पिता के घर को छोड़ कर उस देश में चला जा जो मैं तुझे दिखाऊंगा और मैं तुझे एक बड़ी जाती बनाऊंगा और तुझे आशिश दूँगा और तिरा नाम महान करूँगा और तुझे आशिश का मूल होगा जो तुझे आशिरवा दे उन्हें में आशिश दूँगा और जो तुझे को से उसे में शाप दूँगा और भूमंडल के सारे तिरे द्वारा आशिश भाएंगे. प्रियो, यहां मैं आपको कुछ महत्यपूर्ण बाते बताना चाहती हूं. सबसे पहले तो यह ध्यान दे कि अबराहम अपने पिता तेरहे के साथ कजिदियों के ऊर्देश से कनान जाने को निकला. अर्थाद, जब अबराहम उर्देश से निकला, तो वे कनान जाने वाले थे लेकिन जब वे हारान देश में आय तो वे वहीं बस गई अब गौर कीजी प्रियो, कि वे कनान देश जाने के लिए ही निकले थे लेकिन हरान में ही भज गए, उससे आगे नहीं बढ़े क्यों? क्योंकि अबराहम अपने पिता के घराने के साथ था और उसका पिता कनान जाने के बजाए हरान में ही रहने लगा अपने पिता के कारण अबराहम भी कनान की अपने यात्रा में आगे नहीं बढ़ सका प्रियो जब भी आप परमेश्र की इक्चा से आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे तो ऐसा करने से रोकने वाले सबसे पहले आपके कुटम्बी ही होंगे वो आपके माता पिता, भाई बहन या आपके पती या पतनी तदा बच्चे भी हो सकते हैं हो सकता है कि आप प्रभू के पीछे चलना चाहते हूं लेकिन आपके परिवार वाले कह सकते हैं कि नहीं इसलिए जब परमेश्र ने देखा कि अबराहम अपने कुटम्बियों के साथ हरान देश में आकर बस गया है तब परमेश्र ने उससे कहा कि अपने देश और अपने कुटम्बियों और अपने पिता के घर को छोड़ कर उस देश में जा जो मैं तुझे दिखाऊंगा प्रियो जब परमेश्र ने अबराहम को भुलाया तब वह 75 वर्ष का था और परमेशन ने उससे कहा कि अपने सारे रिष्टदारों को छोड़ कर उस देश में चला जा जो मैं तिजे दिखाऊंगा यह अबराहम की पहली परिक्षा थी जिसमें वह सफल हुआ क्योंकि वह अपने सारे रिष्टदारों को छोड़कर उस देश की और निकल गया जिसके बारे में वह कुछ भी नहीं जानता था प्रियो अपने पिता के घराने को छोड़ना, अपने भाई, बहनों और रिष्टदारों के साथ संभन तोड़ना आसान नहीं होता है अपने प्रियो लोगों को छोड़कर एक अंजान देश में चले जाना यह कोई मामूली बात नहीं है लेकिन अबराहम परमेशे पर विश्वास रखकर अंजाने देश की और चल पड़ा और यही हम अबराहम के द्रिन विश्वास को दिखते हैं जो उसने जीविते परमेशे पर रखा था और इसलिए उसे विश्वास का पिता भी कहा जाता है प्रियो उधारन के रूप में हम एक नमचाज शिशु को देखते हैं जब वह माता के गर्ब से बाहर आता है तो वह माता की अवनाल से जुड़ा हुआ होता है और जब तक वह काटी नहीं जाती तब तक वह अपनी माता से अलग नहीं होता ठीक उसी तरह प्रियो जब तक हम उस जोर को नहीं काड़ते जो हमें हमारे विश्दारों से जोड़े रगती है तब तक हम प्रभु येशु के चेले नहीं हो सकते इसलिए प्रभु ने लुका के सूसा माचार और उसके चौदा अध्याय के 26 वचन में कहा है कि यदि कोई मेरे पास आई और अपने पिता और अपनी माता और पत्नी और बच्चो तथा अपने भाई बहनों वरन अपने प्राण को भी अपरिये ना जाने तो वह मेरा चेला न क्या हमें अपने माता पिता भाई बहनों तधा रिष्टेदारों को पूरी तरह से त्याग देना चाहिए तो मैं आपको बता दू प्रियो कि प्रभु के कहने का मतलब यह बिल्कुल नहीं था कि आप अपने परिवार को पूरी तरह त्याग दे परन्तु प्रभु यह कहन चाहते हैं कि हम प्रभू से ज्यादा और किसी रिष्टे से ज्यादा प्यार ना करें आपका पहला प्यार से प्रभू ही रहना चाहिए और प्रभू से ज्यादा हमें किसी को प्रिये नहीं जानना है जब तक आप अपने रिष्टे नातु को प्रिये जानोगे तब तक आप प्रबु के पीछे चलने की लिए सबसे पहले आपको अपने परिवार का सेक्रिफाइस करना जरूरी है। तब ही आप प्रबु की पिछे चल सकते हैं। बिना त्याग कि हम कभी भी प्रबु के पीछे नहीं चल सकते। तब हम आगे देखते हैं प्रियों कि यहव की वचन की अनुसार अबराहम चला और लूद भी उसकी संग चला जब वह हरान देश से निकला था उस समय वह पचित्तर वर्ष का था इस तरह अबराहम अपनी पत्नी सारा और अपनी भतीजे लूद को और जो धन उन्होंने दाप्त किये थे सब को लेकर कनान देश जाने को निकला और वे कनान देश में आ गए और शक्यम में मोरे की बांज रख्शु के पास पहुंचे उस समय उस देश में कनानी लोग रहते थे तब यहवा ने अबराहम को दर्शन देकर कहा यह देश मैं तेरे वन्ष को दूँ फिर वह वहां से आगे बढ़ कर उस पहार पर आया जो बेतल के पुर्व की ओर है और अपना तंबू उस स्थान में खड़ा किया जिसके पस्चिम की ओर तो बेतल है और पुर्व की ओर आई है वहां भी उसने यहोवा के लिए एक वेदी बनाई और यहोवा से प्रात्ना क प्रियो जब परमेशन ने अबराहम को बुलाया तब अबराहम परमेशन की आग्या का पालन करते हुए अपने घर से और अपने कुटुम्वियों के बीट से निकल गया जो हमें यह सिखाता है कि विश्वास के साथ आगे कारिता होना बहुत जरूरी है क्योंकि यदि आप परमेशन पर विश्वास करते हो और उसकी आग्याओं का पालन नहीं करते हो तो यह विश्वास वियर्थ है इसलिए यहोनक के सूसमाचार में प्रभू येश्यमसी यह कहते हैं कि यदि तुम मुझसे प्रेम रखते हो तो मेरी आग्याओं को मानोगे परमेशन हमारे लोगों को छोड़ना हो या फिर अपने इकलोते बेटे का बलिदान करने के लिए तयार होना हो अपनी आगयकारिता के दुआरा अबरहाम ने यह साबित किया कि वह परमेशर से कितना प्रेम करता है क्योंकि जहां प्रेम होता है वहीं आगयकारिता होती है प्रियो यदि आप परमेशर से प्रेम करती हैं तो आप उसकी आग्या का पालन जरूर करेंगे और आप हमेशा परमेशर की आग्या का पालन करने के लिए लाहित होंगे इसके साथ ही प्रियो हम यह भी देखते हैं कि कनान देश में पहले कनानी लोग रहा करते थे ये लोग मुर्ति पूजक और अन्य जाती थे जो जीवते परमेश्वर को नहीं जानती थे कनानी लोग परमेश्वर की द्रिस्टी में घ्रिनित थे और परमेश्वर उन्हें पूरी तरह से नस्ट करके वह स्थान अबराहम की वंशच को देना चाते थे ताकि उस भूमी पर अबराहम की वंचस रह सके अबराहम से की गई प्रतिग्या सैकडो साल बाद यहोशु की द्वारा यरिहो नगर के उपपर विजेह प्राप्त करने से पूरी हुई प्रियो हमारा परमेश्वर प्रतिग्या को पूरा करने वाला परमेश्वर है वह जो भी वैदे करता है उसे भूलता नहीं है लेकिन उसे पूरा करता है हाँ उसके वैदों को पूरा होने में समय जरूर लगता है लेकिन वह अपनी की गई प्रतिग्यां को पूरा करता ही है प्रियो हो सकता है परमेशन ने आप से कुछ प्रतिग्या की हो और उसे बहुत समय हो गया है आप दिरज रखते रखते ठक गए होंगे लेकिन मैं आपसे कहना चाते हूँ कि आप यहोव की प्रतिग्या पूरी होने की बाट जोते रहें परमेश्व समय आने पर आपसे की गई प्रतिग्या को जरूर पूरा करेंगे प्रियो अबराहम की बुलाहट कोई साधरन बुलाहट नहीं थी परमेश्व ने एक विशेश उद्देश के लिए अबराहम का चुनाव किया और अबराहम ने भी परमेश्व की योजना को पूरा करने के लिए अपने आप का समर्पन कर दिया और विश्वास का एक आदर्श प्रियो अबराहम का जीवन हमें सिखाता है कि हम अपने आपको परमेशों की इक्षा पूरी करने के लिए समर्पित कर दें और परमेशों पर भरोसा रखें क्योंकि परमेशों ने हमें इस अंसार से अलग इसली किया है तक कि हम दूसरे लोगों के लिए आशिश का कारण बन और उससे कहा कि पृत्विक के सारे कुल तेरे द्वारा आशिश पाएंगे हाँ प्रियो अबराहम की तरह हमें जाती-जाती के लोगों के लिए आशिश का कारण होने के लिए बुलाए गए हैं हमारा विश्वास और हमारी आगे कारिता ना सिर्फ हमारे लिए बलके दोसर का संशित वीवरण आप सब के लिए आचिश्मेक रहा होगा अगली वीडियो में एक नए विशे के साथ आप से फिर मुलकात होगी तब तक के लिए आप सब को जय मसिकिए